Good morning all of you. तो आज हम डिस्कस करेंगे Tgt मेडिकल का आपका कमीशन हुआ था 8 जुलाई 2018 को ये करवाया गया था। इसमें आपके जीके के जितने भी महत्वपूर्ण क्वेश्चन पूछे गए थे वो इस वीडियो में आपसे डिस्कस करेंगे। तो जितने भी आपके हमीरपुर बोर्ड की तरफ से एग्ज़ाम हो चुके हैं उनके ओल्ड क्वेश्चन पेपर की रिवीजन चली है। क्लास आज आपकी 41 40 क्लासें हो चुकी हैं। अगर किसी भी पर्सन ने वो नहीं देखी है तो आप प्लेलिस्ट में जाके उसे देख सकते हैं। अगर आपको Tgt कमीशन पास करना है, टेट पास करना है और क्लर्क एंड जेओआईटी के जितने भी एग्जाम होंगे अगर वो पास करना है तो अपनी रिवीजन करना ना भूले। इस चैनल के माध्यम से अभी तक 5000 से ज़्यादा क्वेश्चन की रिवीजन करवाई जा चुकी है इस चैनल के माध्यम से। तो 7 बजे क्लास होती है इसी टाइम पे। तो जो चैनल पर पहली बार विजिट कर रहे हैं वो चैनल को लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब जरूर कर लें ताकि आने वाले हर वीडियो की अपडेट आपको समय समय पर मिलती रहे। तो चलते हैं आज के पहले क्वेश्चन की तरफ। सूक्ष्म शिक्षण है, प्रशिक्षण उपकरण, फीडबैक उपकरण, निम्न सोपानी शिक्षा, ये सभी। तो 121 का राइट आंसर होगा निम्न सोपानी शिक्षा, C option is right. 122 IGNOU की स्थापना किस वर्ष हुई थी? अगर आप Tgt मेडिकल की तैयारी कर रहे हैं तो यहाँ से स्थापना से रिलेटेड आपके जितने भी कमीशन होंगे एक क्वेश्चन आपका यहाँ से जरूर पूछा जाएगा हमीरपुर बोर्ड की तरफ से। तो इग्नू की स्थापना किस वर्ष हुई थी? 1958, 1953, 1985, 1986। तो 122 का राइट आंसर होगा 1985 में इग्नू की स्थापना हुई थी। C option is right. Mahavir का प्रथम शिष्य कौन बना? जमीनी, जमाली, मनु, यशोदा। तो 123 का राइट आंसर होगा जमाली थे आपके महावीर के प्रथम शिष्य। बी ऑप्शन इज राइट. तो यहाँ से आपकी history, political science, geography, HP GK, economics की रिवीजन हो रही है। तो आने वाले आपके जितने भी एग्जाम होंगे उनके लिए काफ़ी हेल्पफुल होने वाले हैं ये क्वेश्चन। तो प्लीज़ कोई भी पर्सन वीडियो को अधूरी छोड़ कर ना जाए, वीडियो में अंत तक बने रहें। बहुत ही महत्वपूर्ण क्वेश्चन आपको देखने को मिलेंगे इस वीडियो में। तो 124 निम्न में से कौन से चिंतक वेदांत दर्शन में विश्वास थे? महात्मा गांधी, अरविंद घोष, विवेकानंद, रविंद्रनाथ टैगोर। तो 124 का राइट आंसर होगा विवेकानंद आपके चिंतक वेदांत दर्शन पर विश्वास रखते थे। C option is right. School and society पुस्तक किसने लिखी? Emile Durkheim, John Dewey, Robert Merton, Auguste Comte. तो 125 का राइट आंसर होगा जॉन डीबी के द्वारा स्कूल एंड सोसाइटी पुस्तक लिखी गई थी।
नेक्स्ट है, बौद्ध धर्म के थेरवाद स्वरूप का अनुसरण कौन करते थे? 126 जो आपके बौद्ध धर्म थे थेरवाद स्वरूप का अनुसरण कौन करते थे? बर्मावासी, चीनवासी, जापानी, श्रीलंका के लोग। तो 126 का राइट आंसर होगा बर्मावासी बौद्ध धर्म के थेरवाद स्वरूप का अनुसरण किया करते थे। नेक्स्ट है, विजयालय किसकी जहांगीर थी? 127 सातवाहन, राष्ट्रकूट, पल्लव, गुप्त। तो 127 का राइट आंसर होगा पल्लव आपके विजयालय जागीर थी। C option is right. Alauddin Khilji ने कहां से विशाल संपत्ति जीतकर ताज हासिल किया था? 128 अलाउद्दीन खिलजी ने कहां से विशाल संपत्ति जीतकर ताज हासिल किया था? चंदेरी, गुजरात, देवगिरी, चित्तौड़। तो 128 का राइट आंसर होगा देवगिरी से अलाउद्दीन खिलजी ने विशाल संपत्ति जीतकर ताज हासिल किया था। सी ऑप्शन इज राइट. वे मुगल शासक जिसने पुर्तगालियों को हुगली बंगाल का प्रमुख पतन से खदेड़ा था? अकबर, जहांगीर, शाहजहां, औरंगजेब। तो 129 का राइट आंसर होगा शाहजहां ने पुर्तगालियों को हुगली बंगल, बंगाल का प्रमुख पतन से खदेड़ा था। B option is right. Robert Clive के पश्चात बंगाल के प्रशासन का भार किसने संभाला? 130 तो 130 का राइट आंसर होगा वॉरेन हेस्टिंग्स ने रॉबर्ट क्लाइव के पश्चात बंगाल का प्रशासन भार संभाला था। C option is right. Kanpur षड्यंत्र केस में किसकी गिरफ्तारी हुई थी? S A Dange, M N Roy, Bhagat Singh, Ram Prasad Bismil. तो 131 का राइट आंसर होगा एम ए डांगे। कानपुर षड्यंत्र केस में इनकी गिरफ्तारी हुई थी। ए ऑप्शन इज राइट. कितने देशों ने राष्ट्रों ने गुट निरपेक्ष सदस्य राष्ट्रों की प्रथम मीटिंग में भाग लिया था? 17, 21, 25, 28। तो 132 का राइट आंसर होगा 25 सदस्यों ने गुट निरपेक्ष की प्रथम मीटिंग हुई थी उसमें भाग लिया था। भारत की दूसरी सबसे लंबी नदी जो पूर्व की ओर बहती है, रिपीटेड क्वेश्चन पूछा गया हमीरपुर बोर्ड की तरफ से, बार बार इसी को रिपीट किया जा रहा है हमीरपुर बोर्ड की तरफ से। अगर आपने अभी तक 40 क्लास को अटेंड किया होगा तो, तो 133 का राइट आंसर होगा Godavari. B option is right.
निम्न में से कौन सी श्रेणी भारत तथा तिब्बत के मध्य प्राकृतिक अवरोध के रूप में कार्य करती है? 134 का राइट आंसर होगा Kalimpong. B option is right. Girnar की पहाड़ियों में गोरखनाथ उच्चतम चोटी है। कच्छ में, कच्छ के रण में, कठियावाड़ में, इसमें से कोई नहीं। तो 135 का राइट आंसर होगा जो गिरनार पहाड़ी है वो आपकी कठियावाड़ में स्थित है। सी ऑप्शन इज राइट. निम्न में से कौन सी नदी गौर सोम्पा जल प्रपात बनाती है? शरावती, नर्मदा, ताप्ती, माही। तो 136 का राइट आंसर होगा शरबती नदी जो आपकी गौर सोम्पा जलप्रपात बनाती है। सेलबास प्रकार की वनस्पति पाई जाती है केरल, असम, महाराष्ट्र, उड़ीसा। तो 137 का राइट आंसर होगा केरल में जो आपकी सेलबास प्रकार की वनस्पति पाई जाती है। A option is right. Bharat में पेट्रोल का सबसे बड़ा उत्पादक कौन सा है? गुजरात, असम, महाराष्ट्र, तमिलनाडु। तो 138 का राइट आंसर होगा गुजरात में आपके पेट्रोल का सबसे बड़ा उत्पादक है। भारत में उच्च गुणवत्ता वाला बासमती चावल मुख्यतः बोए जाते हैं देहरादून, कश्मीर, सुंदरगढ़, इन सभी। तो 139 का राइट आंसर होगा देहरादून में आपके जो बासमती चावल हैं वो बोए जाते हैं। तो यहाँ से आपको बहुत बड़ी हेल्प मिलने वाले जितने भी आपके कमीशन होंगे, जितने भी आपके टेट होंगे। तो प्लीज़ हमारे साथ मॉर्निंग में सात बजे इसी टाइम पे क्लास होती है, तो कोई भी पर्सन क्लास को मिस ना करें। अगर आपको Tgt कमीशन पास करना है, हिमाचल में जॉब प्राप्त करनी है तो। राजस्थान के झुंझुनू जिला का खेतड़ी किसके उत्पादन का प्रमुख केंद्र है? 140 लेड, कॉपर, जिंक, एल्यूमिनियम। तो 140 का राइट आंसर होगा कॉपर। B option is right. भारतीय संविधान द्वारा मजबूत केंद्र वाली संघीय प्रणाली कहाँ से ली गई है? 141 यूएसए से, कनाडा से, यूके से, फ्रांस से। तो 141 का राइट आंसर होगा कनाडा से। आपका जो संघीय प्रणाली है वो आपकी कनाडा से ली गई है। बी ऑप्शन इज राइट. तो कोई भी पर्सन वीडियो को शेयर नहीं कर रहा है, प्लीज़ वीडियो को एक बार शेयर जरूर कर दें। निम्न में से भारतीय संविधान की कौन सी अनुसूची राज्य के नामों की सूची तथा उसकी सीमाएं दर्शाती है? प्रथम, द्वितीय, तृतीय, चतुर्थ। तो 142 का राइट आंसर होगा प्रथम। जो भारतीय संविधान की सूची है, अनुसूची है, वो राज्य के नामों की सूची तथा उनकी सीमाओं को दर्शाती है। तो वो सूची आपकी प्रथम। ए ऑप्शन इज राइट. निम्न में से कौन यूनियन कैबिनेट मिनिस्टर बने बिना भारत के प्रधानमंत्री बने थे? Chaudhary Charan Singh, H D Deve Gowda, Morarji Desai, I K Gujral. तो 143 का राइट आंसर होगा एच डी देवगौड़ा जो थे आपके, वो बिना मिनिस्टर बने भारत के प्रधानमंत्री बने थे। तो 143 का राइट आंसर होगा बी। संसद के किस सदन में पीठासीन अधिकारी सदन का सदस्य नहीं है? विधान परिषद, विधानसभा, राज्यसभा, लोकसभा। तो 144 का राइट आंसर होगा राज्यसभा में संसद के किसी भी सदन में पीठासीन अधिकारी सदन का सदस्य नहीं होता है। सी ऑप्शन इज़ राइट. उच्च न्यायालय के मुख्य न्यायाधीशों की नियुक्ति किसके द्वारा की जाती है? राष्ट्रपति, राज्यपाल, भारत के मुख्य न्यायाधीश, भारत के मुख्य न्यायाधीश तथा संबंधित राज्य के राज्यपाल की सलाह पर राष्ट्रपति द्वारा। तो 145 का राइट आंसर होगा भारत के मुख्य न्यायाधीश तथा संबंधित राज्य के राज्यपाल की सलाह पर राष्ट्रपति के द्वारा उच्च न्यायालय के मुख्य न्यायाधीशों की नियुक्ति की जाती है। तो 145 का राइट आंसर होगा डी। ब्लॉक स्तर पर पंचायत समिति है। 146, तो 146 का राइट आंसर होगा एक प्रशासनिक सत्ता प्राधिकार। बी ऑप्शन इज़ राइट. गरीबी रेखा की अवधारणा के पुनरीक्षण के लिए किस समिति का गठन किया गया था? 147, अगर आपने इकोनॉमिक्स की क्लास देखी होगी तो ये सारे क्वेश्चन उस वीडियो मैंने आपको कवर करवाए हुए हैं। तो 147 का राइट आंसर होगा तेंदुलकर समिति गरीबी रेखा पर आधारित थी। A option is right. NABARD किसे पुनर्वित्त प्रदान नहीं करती है? अनुसूचित वाणिज्य बैंक, क्षेत्रीय ग्रामीण बैंक, आयात निर्यात बैंक, राज्य भूमि विकास बैंक। तो 148 का राइट आंसर होगा आयात निर्यात बैंक। रिपीटेड क्वेश्चन, ये भी आपके हमीरपुर बोर्ड की तरफ से पूछा जा चुका है। नेक्स्ट है ग्लोबल कॉम्पिटिटिवनेस रिपोर्ट कौन सी संस्था द्वारा जारी की जाती है? 149 विश्व व्यापार संगठन, विश्व आर्थिक मंच, यूरोपियन यूनियन, सार्क। तो 149 का राइट आंसर होगा विश्व आर्थिक मंच के द्वारा आपकी कॉम्पिटिटिवनेस रिपोर्ट संस्था द्वारा तैयार की जाती है। केंद्रीय बीज प्रशिक्षण तथा प्रमाणन प्रयोगशाला कहाँ अवस्थित है? भोपाल, वाराणसी, देहरादून, लखनऊ। 150, तो 150 का राइट आंसर होगा वाराणसी में। बी ऑप्शन इज. निम्न में से किस देश की सीमा भूमध्य समुद्र से लगी हुई है? 151 का राइट आंसर होगा इन सभी से। D option is right. Next है विश्व की सबसे बड़ी ताजे पानी जी ताजे पानी की झील कौन सी है? तो 152 का राइट आंसर होगा सुपीरियर झील आपके सबसे बड़े ताजे पानी की झील है। B option is right.
हवाओं का मौसमी उत्क्रमण किसका विशिष्ट लक्षण है? 153 का राइट आंसर होगा मानसून जलवायु जो है वो आपकी हवाओं का मौसमी उत्क्रमण विशिष्ट लक्षण है। सी ऑप्शन इज राइट. विषुवतीय क्षेत्रों में दिन तथा रातें होती हैं, समान, असमान, कम लंबाई की, इसमें से कोई नहीं। तो 154 का राइट आंसर होगा समान होती हैं आपकी। ए ऑप्शन इज राइट. तो कोई भी पर्सन वीडियो को शेयर नहीं कर रहा है, प्लीज वीडियो को एक बार शेयर जरूर कर दें। निम्न में से हिमाचल प्रदेश का कौन सा त्यौहार चंबा में दोलरू से प्रसिद्ध है? 161, तो वो आपका चैत्र मास। कब तक हिमाचल प्रदेश मुख्य आयुक्त के प्रशासन के तहत था? 1948, 1951, 1956, 1963। तो 162 का राइट आंसर होगा 1951, हिमाचल प्रदेश मुख्य आयुक्त के प्रशासन के तहत था। B option is right. NTPC द्वारा कौन सी परियोजना हस्तगत की गई है? बैरास्यूल, चमेरा, कोल डैम, पार्वती। तो 163 का राइट आंसर होगा coal dam. C option is right. Himachal Pradesh के किस जिले में तत्ता पानी गर्म का चश्मा अवस्थित है? 164 का राइट आंसर होगा मंडी। तो ऐसे क्वेश्चन पूछे जाएंगे आपके हमीरपुर बोर्ड की तरफ से, तो प्लीज़ हमारे साथ बने रहें। मॉर्निंग में क्लास होती है, 41 क्लासें हो चुकी हैं और 5000 से ज़्यादा क्वेश्चन की आपको रिवीजन करवाई जा चुकी है इस चैनल के माध्यम से। भाववाचक शब्द है मम, ममत्व, माया, मातृ। तो 168 का राइट आंसर होगा ममत्व। बी ऑप्शन इज राइट. भिखारी को दान दे दो, इसमें से कौन सा कारक है? 169, तो वो आपका संप्रदान। डी ऑप्शन इज राइट. शक्तिहीन में कौन सा समास है? रिपीटेड हर एग्जाम में पूछा जा रहा है आपका यथा सबम एंड शक्तिहीन समास। तो 170 का राइट आंसर होगा तत्पुरुष आपका शक्तिहीन में समास है। तो बी ऑप्शन इज राइट. तो आज के लिए इतना ही। अगर वीडियो अच्छी लगी हो तो प्लीज चैनल को लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब जरूर कर लें ताकि आने वाले हर वीडियो की अपडेट आपको समय समय पर मिलती रहे। तो मिलते हैं अगली वीडियो के साथ, तब तक के लिए धन्यवाद।